Confusion. Shri लघु शत्रुंजय कल्प में कहा है कि जो आत्मा चौविहार छठ करके पालीताना की सात यात्रा करे उसे तीसरे भव में मोक्ष मिलता है। इस वचन के आधार पर अभी तक हजारों या लाखों जैनों ने सात यात्रा की है, कर रहे हैं। प्रश्न सिर्फ लोगों का इतना है कि क्या सात यात्रा करने वाले तीसरे भव में मोक्ष में जाएंगे, ऐसा Fix है, यानी कि एकांत है, या फिर उसमें भी कुछ फर्क है? जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। Confusion Solution की इस सीरीज में हम लोगों के मन में जो कंफ्यूजन है उनका सोल्यूशन ज्ञानी गुरु भगवान से लेकर jain media के माध्यम से सभी तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। अगर आपके भी मन में कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो कंफ्यूजन नंबर वन, क्या छठ करके सात यात्रा से मोक्ष Fix है? सोल्यूशन। सबसे पहली बात यह है कि जैन धर्म में अनेकांतवाद मुख्य है। कोई भी पदार्थ एकांत से नहीं कहा जाता, बल्कि अनेकांत से बताया जाता है। इसीलिए शत्रुंजय की सात यात्रा करने वाले को तीसरे भव में मोक्ष, इस बात में भी एकांत बिल्कुल नहीं है। अगर विशिष्ट विधि प्लस विशिष्ट भाव से सात यात्रा की जाए तो तीसरे भव में मोक्ष होगा। अगर विधि में कमी हो, भाव में कमी हो, तो ज्यादा भव भी हो सकते हैं। यहाँ तक कि अगर भारी अविधि हो, अतिशय खराब भाव हो, तो लाखों भव भी हो सकते हैं। ये सुनकर अनेक लोगों के मन में शंका कुशंका खड़ी होगी ही, लेकिन एकांत को छोड़कर ठंडे मन से हम इस पदार्थ को समझने का प्रयास करते हैं। पॉइंट नंबर वन, एक stuti में इस प्रकार कहा है कि पशु पंखी जे इणगिरी आवे, भव त्रीजे ते मोक्ष पावे। अब इसमें तो ऐसा लिखा है कि पशु या पक्षी शत्रुंजय पर्वत पर आते हैं तो तीसरे भव में मोक्ष पाते हैं। अब अगर सोचने जाए पशु पक्षी सिर्फ पर्वत पर आए तो तीसरे भव में मोक्ष, यानी कि उनको तो एक भी यात्रा करने की जरूरत नहीं है, छठ करके सात यात्रा करने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ शत्रुंजय पर्वत पर आना है और मोक्ष पाना है। वो पशु पक्षी तो भाव बिना ऐसे ही वहां पहुंचे तो भी मोक्ष। तो हम मनुष्य भाव से वहां जाए, छठ न करे, एकाध यात्रा करे, तो हमारा भी तीसरे भव में मोक्ष होना चाहिए ना। तो हमको चौविहार छठ करके सात यात्रा करने की जरूरत ही नहीं रही। अब तो हजारों लाखों पशु पक्षियों को पालीताना ले जाना चाहिए ताकि उन सबका तीसरे भव में मोक्ष हो जाए। ये तो जबरदस्त परोपकार का काम हो जाएगा। अब सोचिए, क्या ये बात हमें उचित लगेगी? नहीं ना। पॉइंट नंबर टू, ऐसा भी कल्पसूत्र में सुनने में आता है कि कल्पसूत्र इक्कीस बार सुनो तो मोक्ष हो जाएगा, लेकिन वहां भी महोपाध्याय विनय विजय जी ने फरमाया है कि सिर्फ इक्कीस बार सुनने से कुछ नहीं होगा, बाकी की आराधना करोगे तभी मोक्ष होगा। पॉइंट नंबर थ्री, एक एक डगलू भरे। इस stuti का अर्थ यह है कि जो आत्मा शत्रुंजय तीर्थ की ओर चले वो हर एक स्टेप्स पर करोड़ों भव के कर्मों का क्षय करता है।
अब हम कहेंगे कि अनेक राजाओं ने शत्रुंजय को लूटने के लिए या मंदिर को तोड़ने के लिए आक्रमण किया है, तो वो जब इस नीच काम के लिए शत्रुंजय की ओर आगे बढ़ रहे थे तब उनको हर एक स्टेप्स पर कर्मों का क्षय होगा या नए पाप कर्मों का बंध होगा। हमें मानना ही पड़ेगा कि उस वक्त तो हर एक स्टेप्स पर नए पाप कर्मों का बंध ही होगा, यानी कि भाव के आधार पर फल मिलता है। पॉइंट नंबर फोर, सात यात्रा करने में द्रव्य क्षेत्र काल भाव की विधि का पालन अत्यंत आवश्यक है। अगर वो नहीं है तो तीसरे भव में मोक्ष भी नहीं है। द्रव्य, डोली में सात यात्रा करे तो चलेगा क्या? नहीं ना। स्टेरॉइड्स लेकर सात यात्रा करे तो चलेगा? नहीं ना। वैसे ही शरीर पर पानी डाला जाए, बाम आदि से मालिश किया जाए, चढ़ते उतरते वक्त अगर ऐसा हो तो वो सात यात्रा में द्रव्य की विधि है या अविधि, वो सोचने जैसा है। क्षेत्र, कुल पांच जगह चैत्यवंदन करने हैं। अगर थकान के कारण दादा के दरबार में बैठकर ही रायण वृक्ष का और पुंडरीक स्वामी का चैत्यवंदन कर ले तो यह क्षेत्र की अविधि है। शांतिनाथ प्रभु का मंदिर थोड़ा अंदर है, आलस के कारण बाहर से ही चैत्यवंदन करे तो वो भी नहीं चलेगा, राइट? ये तो क्षेत्र की अविधि हुई ना। काल, चातुर्मास में सात यात्रा करे तो चलेगा? नहीं ना, सब मना करेंगे ना, यानी कि यह काल की अविधि हो गई। अब अगर हम सोचे कि चातुर्मास में यात्रा करें, मना करने का मुख्य कारण तो एक ही है ना कि उसमें हिंसा की संभावना है, तो फिर अंधेरे में यात्रा करें उसमें भी हिंसा की संभावना है ना, यानी कि सूर्योदय के आधे घंटे पहले यात्रा शुरू करें तब तो शायद एक बार चल जाए, लेकिन उसके पहले अगर यात्रा शुरू करें तो अंधेरे के कारण हिंसा की संभावना है ही। वैसे ही सूर्यास्त से आधे घंटे तक यात्रा चालू हो तब तो शायद एक बार चल जाए, लेकिन उसके बाद भी यात्रा चालू रही तो हिंसा की संभावना है ही। सुबह चार पांच बजे यात्रा शुरू करे, शाम को देर तक यात्रा करे, ये सब काल की अविधि है। अगर इस प्रकार यात्रा करे तो वो चलेगी क्या? इस प्रश्न का उत्तर हमें ही अपने आप को देना होगा। भाव, भाव में भी अनेक बातें सोचनी पड़ेगी। अगर चैत्यवंदन फास्ट करे तो भाव की कमी है। चैत्यवंदन के तमाम सूत्र शांति से उपयोग से बोले तो ही भाव सच्चे है। अगर ऐसे भाव हो कि हे adinath दादा कब यात्रा पूर्ण हो, कब पूर्ण हो, तो भी भाव की कमी है। अगर भूख प्यास थकान के कारण से आर्त ध्यान हो तो भी भाव की कमी है। अगर दो टाइम के प्रतिक्रमण बैठे बैठे करे, भाव बिना करे, जल्दी करे तो भी भाव की कमी है। अगर यात्रा में नीचे देखकर न चले तो भी भाव की कमी है। इसीलिए ज्ञानी गुरु भगवंत कहते हैं कि हमें किसी भी चीज की पकड़ नहीं रखनी चाहिए। उदाहरण के लिए सात यात्रा करने से मोक्ष होगा, सही है, लेकिन सात यात्रा करने से मोक्ष होगा ही, ये एकांतवाद हो जाएगा। इसीलिए बहुत सारी विधि एवं भाव के साथ सात यात्रा की जाए तो हम मान सकते हैं कि तीसरे भव में मोक्ष, वरना बिल्कुल नहीं।
jain media पर ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। देखने के लिए आपको Jain media YouTube channel subscribe कर नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।
परमात्मा के आज्ञा विरुद्ध कुछ भी कहा हो तो मिच्छामि दुक्कड़म। जय jinshasan, जय महावीर।